इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ friends कि अगर आपको अपने moto E forty mobile phone में एक सेटिंग देखने को मिल रहा है swipe fingerprint for notifications का, तो ये सेटिंग क्या होता है, इसे कैसे यूज किया जाता है, ये चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बड़े से पहले चैनल पर नए नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो इसके लिए देखिए आपको अपने moto E forty mobile phone के सेटिंग में जाना है, सेटिंग में जाकर नीचे आना है। सबसे नीचे आएंगे तो आपको सिस्टम का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। इसमें आपको ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पर गेस्चर का, इस पर क्लिक करेंगे और इसमें आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा swipe fingerprint for notifications का, इस पर क्लिक करेंगे। और देखिए अगर आप यहाँ पर क्लिक करके इस setting ko on कर देंगे तो इससे क्या होगा कि जब आप अपने फिंगर को मोबाइल फ़ोन के सेंसर, मतलब कि दोस्तों जो आपके मोबाइल फ़ोन के दोस्तों पीछे में होता है, जहाँ जहाँ पर टच करके आप अपने मोबाइल फ़ोन में fingerprint लॉक लगाते हैं या सेट करते हैं, तो दोस्तों जब आप जो है उस सेंसर पर फिंगर को टच करके दोस्तों जब आप जो है नीचे की ओर खींचेंगे फिंगर को टच करके, तब दोस्तों यहाँ पर देखिए आपका notification पैनल नीचे आ जाएगा। जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन के सेंसर पर फिंगर को दोस्तों टच करके नीचे की ओर खींचेंगे तब यहाँ पर notification पैनल नीचे हो जाएगा। तो इस तरीके तो जब आप ऑन रखेंगे तो इस तरीके से ये setting use होगा और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये setting बंद हो जाएगा, लेकिन उसके बाद दोस्तों फिंगर से सेंसर को टच करने पर notification पैनल नीचे नहीं खींचेगा। इस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करिएगा।